हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों, जैसे आज आपने फिर से थंबनेल देख लिया होगा, फिर आप लोगों के इसमें सवाल के जवाब हैं, ठीक है ना। इस वीडियो में आपके सवालों के जवाब हैं, जो भी आपने मुझसे सवाल पूछे हैं, पांच लक्की विनर के इसमें सवालों के जवाब मिल रहे हैं। और जिन्हों के नहीं आए वो उदास ना होना, नेक्स्ट वीडियो में आपका फिर से लॉटरी दोबारा से चालू होगी, आपका निकलेगा तो कल फिर से एक वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। अभी आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपना हैशटैग लगा के coin hub India लिख के कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। मगर अभी भी लोगों ने गलत तरीके से लिखा है, जो उनका सवाल नहीं आया लॉटरी में। जैसे मैं अभी लिख रहा हूँ, देखिए hashtag C O I N H U B I N D I A India, same यही लिखो, उसके बाद अपना आंसर लिखो उसके आगे, ठीक है ना। हैशटैग के बाद भी आपको स्पेस नहीं देना, स्पेस पूरे में वर्ड में नहीं देना, स्पेस अपने जब लिखोगे सवाल उसमें देना है, ठीक है दोस्तों। अब मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूं, तो पहला सवाल कवर कर लेते हैं, किसने पूछा है। पहला क्वेश्चन कवर कर रहे हैं हम, ये पूछ रहे हैं Dilshad Malik ji, hashtag coin hub India. बिल्कुल सही लिखा है इन्होंने, सेम ऐसे लिखे दोस्तों आप लोग। सहारनपुर से हैं, मेरे पास 1997, ये कॉपर आपने ठीक नहीं लिखा, कोई बात नहीं, कॉपर निकल का पूछ रहे हैं, फाइव रुपीज़ का, कोलकाता मिंट का प्राइस पूछ रहे हैं। और मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये थोड़ा अभी स्केर्स की कैटेगरी में है कॉइन, और ये ऑनलाइन इंटरनेशनल मार्केट में अच्छे दामों पे सेल भी हो रहा है, ठीक है ना। आप देखिए कितने में बिक रहा है। ये आप इस कॉइन की वैल्यू पूछना चाह रहे हैं, 1997 का कोलकाता मिंट का, ठीक है। आप सब लोगों के पास हो सकता है और नहीं है तो अभी से ये जनरल सर्कुलेशन में आपको आराम से मिल सकता है, तो आप कलेक्ट कर करिए, ठीक है ना। काफ़ी अच्छी कीमत दिला सकता है आपको इस कंडीशन में भी ये। आप देखिए इसी कंडीशन में बिक रहा है, कितने का बिक रहा है। देखिए दोस्तों, पाँच पाउंड में बिक रहा है, लगभग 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 चार सौ अट्ठानवे रुपये में इस कंडीशन में कॉइन, ठीक है ना। आप लोगों के पास है तो आपको वैल्यू पता लग गई होगी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर रहे हैं, किसका है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर रहे हैं दोस्तों, ये घेवर राम जी हैं, उन्होंने पूछा है hashtag coin hub India sir, सौ रुपये का स्टार वाले नोट की हर तरह के क्या वैल्यू चल रही है, ठीक है। मैं आपको इसमें नया और पुराना और फैंसी नंबर तीनों एक ही में आपको कवर कर रहा हूँ। कोई भी आपके पास हो तो आपको वैल्यू का अंदाज़ा हो जाएगा, प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ आपको, ठीक है। तो देखिए आप, देखिए, सबसे पहले हंड्रेड रुपीज़ का जो भी नोट होता है, स्टार वाला डबल वैल्यू ज़रूर मान के चलना, दो सौ रुपये वैल्यू होती है यूएनसी कंडीशन में। ठीक है, स्टार नोट लग गया सौ रुपये में तो। आप सब लोगों को बताना चाहूँगा, सही से आप सुन लीजिए। और अगर वो किसी खास गवर्नर का है, ठीक है, जैसे डी सुब्बाराव का, तो वो महँगे हो जाते हैं, वैल्यू ढाई हज़ार तक भी जाती है। आप देखिए, ये चार सौ रुपये का है। ये देखिए, ये डी सुब्बाराव का है, सौ रुपये का स्टार नोट ढाई हज़ार रुपये में बिक रहे हैं ये। और अब आपको मैं दिखाना चाहूँगा, आपके पास स्टार नोट में फैंसी नंबर है, जैसे seven eight six star note दिख रहा है आपको। तो दोस्तों ये पुराने वाले में दस से बारह हज़ार का भी है और नए वाले में आप अभी देख सकते हो ये कितने का सेल हो रहा है। ये देखिए, नया वाला इस टाइम ढाई हज़ार रुपये का सेल हो रहा है। बस इसमें क्या है, स्टार नोट के साथ सेवन एट सिक्स है, फैंसी नंबर आ गया तो समझ लो आपकी किस्मत खुल गई। पुराने नोट पे हैं तो दस से बारह हज़ार रुपये आराम से मिल सकते हैं। यूएनसी कंडीशन में कोई नहीं, वो है आपका नोट तो वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, मधु शर्मा जी का है। Hash tag coin of India, मेरे पास ओमी भाभा का दस रुपये वाला सिक्का है, इनमें अशोक चक्र गोल चक्कर के बाहर निकल रहा है, इसकी कोई कीमत है क्या? नहीं, ये रेयर नहीं है, ये नॉर्मल है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक बार देखिए। आपके पास ये कॉइन है, इसमें देखिए आप बाहर ही निकल रहा है, ठीक है ना। ये नॉर्मल है, दोनों मिनट में इसकी ढलाई हुई थी। 2009 में मुंबई और नोएडा मिंट की तरफ से आए थे। वेट की बात करें तो आठ ग्राम अप्रॉक्स इसका वेट है और ये इसकी वैल्यू जो चल रही है दोनों मिनटों में तीस रुपये से यूएनसी कंडीशन पचास रुपये, ठीक है ना। रेयर कैटेगरी का नहीं है, जो आपने सवाल पूछा आपके पास सेम यही कॉइन है तो नॉर्मल है। दोनों मिनट में मैंने आपको वैल्यू बता दी है, तीस रुपये से पचास रुपये यूएनसी कंडीशन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं किसका है। माला ठाकुर जी का है नेक्स्ट का सवाल। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ सारे सब्सक्राइबर से कि आप अपना एक ही सवाल पूछें हैशटैग लगा के, ठीक है। किसी ने दो पूछे हैं तो किसी ने बीस भी पूछे हुए हैं, तो मैं ऐसे अगली बार लॉटरी में नहीं आएगा। बस ये आपको समझाने के लिए मैंने लिया है इनका सवाल कि आप एक ही सवाल पूछें। अब इन्होंने भी दो पूछे हुए हैं, एक फॉरेन करेंसी और एक कॉइन एग्जीबिशन। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, ऐसे टाइम ज़्यादा वेस्ट होता है, वीडियो बहुत लंबी बन जाती है, तो आप एक ही सवाल पूछें एक बारी में।
आपने बिल्कुल सही लिखा है hash tag coin hub India, मगर दो सवाल पूछे हैं, ये गलत है, तो आप एक ही सवाल पूछे अपना, ठीक है। फिर भी चलो मैं आपका इसमें आंसर दे रहा हूँ। आपने मेरे से फॉरेन करेंसी के पूछे हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा आपने इसमें कोई पे भी ओपन नहीं करा कि कौन सी करेंसी है आपके पास। फिर भी मैं आपको एक बार इमेज के माध्यम से दिखा देता हूँ कि फॉरेन करेंसी में भी बहुत ही अच्छी अच्छी वैल्यू है जो आपको मिल सकती है आपके पास, उनमें से कोई Rare coin है तो, ठीक है। आप एक बार देखिए, ये देखिए इसमें गोल्ड का, सिल्वर का और तांबे का सब है, सब मिक्सिंग है, मगर सबकी वैल्यू अलग अलग है, ठीक है ना। अब आप देख रहे होगे ये दोनों गोल्ड के हैं, वैल्यू कम है, और इधर ये देखो तांबे का है, वैल्यू कितनी ज़्यादा है, ठीक है। ये रेयरिटी के ऊपर होता है, जो रेयर होते हैं उन्हीं की वैल्यू होती है। और रेयर कैसे होते हैं, मेटल से मिंटेज के कम बनते हैं या कोई मिस्टेक हो जाती है। ये देखिए ये सब फॉरेन करेंसी है, ये मैंने आपके लिए ख़ास निकाली है कि आपको थोड़ा सा इसमें अंदाज़ा हो जाए कि इसमें भी ख़ास कॉइन होते हैं। ये देखिए, ये आप सब लोगों का इसमें बहुत ज़्यादा ज्ञान बढ़ेगा, जैसे मैं वीडियो में आप आपको सही तरीके से समझा पा रहा हूँ और आप लोगों का ये आंसर ले रहा हूँ, क्वेश्चन ले रहा हूँ और आंसर दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपना क्वेश्चन आंसर जो भी आपको पूछना है पूछिए, आपका पूरी हेल्प की जाएगी इस चैनल पे। उम्मीद करता हूँ माला जी आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन कवर कर लेते हैं किसका है। अच्छा, पूना में एग्जीबिशन आपकी अभी लगने की कोई उम्मीद नहीं है, लगेगी तो आपको चैनल के माध्यम से पहले बता दिया जाएगा, एक महीने पहले अपडेट हो जाती है वीडियो। अभी भी दो एग्जीबिशन है दिल्ली की और आज कैलकाटा की शुरू हो गई है, तो ये एक महीने पहले वीडियो बना दी जाती है। तो आप प्लीज़ वीडियो वॉच करिए, हर वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि मैं एग्जीबिशन की जानकारी किसी भी वीडियो में भी दे सकता हूँ, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं किसका है। ये देखिए राजू जी का सवाल है, लास्ट सवाल है अपनी इस वीडियो का। तो ये पूछ रहे हैं, इन्होंने पहली बात ये गलत लिखा है hash tag coin hub India, ठीक है। coin hub India में लास्ट में गलती कर दी है, ये ऐसे आप लोग ना करें, तो प्लीज़ आप ठीक से लिखिए। मेरे पास इंदिरा गांधी का पाँच रुपये वाला कॉइन है, इसकी वैल्यू क्या है, ठीक है, मैं बता रहा हूँ, आप देखिए एक बार। दोस्तों सबसे ज़्यादा है ना इंदिरा गांधी वाले कॉइन पे फ्रॉड हो रहा है फेसबुक पे। जो लोग बोलते हैं इसकी करोड़ों में लाखों में वैल्यू है, ऐसा कुछ नहीं होता। अब मैं आपको थोड़ा इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ, एक ही इसी वीडियो में खास बता दिए मैंने आपको, तो आप समझ लेंगे सही से, ठीक है ना। ये पाँच रुपये के जो कॉइन है उन्नीस सौ पचासी में आए थे मुंबई और हैदराबाद मिंट की तरफ से। वेट की बात करें तो साढ़े ग्यारह ग्राम का होता है सिक्का।
और दोस्तों इसमें जो ये सिक्के बने थे, ये आपके बने थे साठ लाख अट्ठाईस हज़ार, साठ लाख, साठ करोड़ अट्ठाईस लाख आठ हज़ार सिक्के, ठीक है ना। आप इससे समझ सकते हैं कि ये लोगों के पास भर भर के सिक्के पड़े हैं, ठीक है ना। कोई वैल्यू नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा यूएनसी कंडीशन में तीस रुपये तक वैल्यू है बस, ठीक है ना। इससे ज़्यादा इस सिक्के की कोई वैल्यू नहीं है। तो आप समझ जाएं, दोबारा से आप किसी फ्रॉड के चक्कर में ना फंसना। आप लोगों को मैंने वैल्यू बता दी है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो पर लाइक कर देना, और पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों ये मैं आपको एक बात और बोलना चाहूँगा, लास्ट में बता रहा हूँ, ये मेरे बेटे का चैनल है, तो प्लीज़ आप चैनल को भी सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए, और आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। अब मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.